बाकी तमाम पार्टियां को आप जोड़ दीजिया, तो भारतिय जनता पार्टी को तीन गुणा चंदा इस इलेक्टोरल बॉंड से के माध्यम से अधिक मिला है, तीन गुणा, पहले क्या होता था? पहले होता था कि एक कंपनी अपने तीन साल के नेट प्रॉफित का 7.5% से जादा दान नहीं कर सकती थी, 7.5% of the net profit of 3 years, यह रूल था, लेकिन भाजापा सरकार ने वो लिमिट हटा दी, अब कंपनी को यह बताना भी नहीं है कि किसको कितना चंदा दिया, देखे कितना अपारदर्शी है, व्यक्ति दे सकता है, कंपनी दे सकती है, बिना किसी को यह बताये कि कितना दिया, किसको दिया, क्यों दिया, इतना बड़ा बेनामी धन किसी पार्टी के खाते में आ जाए, तो हमें अब स्पश्च तोर पे समझ में आ रहा है कि काला धन कैसे सफेद होता है, जो राहुल जी कहते हैं कि वो फेर और लवली स्कीम है, तो यह फेर और लवली स्कीम का एक ज्वलन्त उधारन है, कि एक पार्टी के खाते में यह सारा पैसा जाता है और सफेद हो जाता ह ED, CBI, income tax, न इनके कोई छापे पढ़ेंगे, न ये दर्वाजे पर दस्तक देंगे इस पार्टी के, हर छोटे बड़े व्यापारी की नाक में दम कर दिया है इन एजन्सीज, रादनितिक प्रतिद्वंदियों के साथ जो दुर्वेभार किया जा रहा है इन एजन्सीज के माध्यम से वो आपके सामने है, लेकिन इतना बड़ा पैसा देश से विदेश से अलग-अलग तरीके से इलेक्टरल बॉंड्स के जरीए आ रहा है, लेकिन इनका दर्वाजा नह जरूर करें, और हाँ, हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें, ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें, तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए, यूस 24